पिछली बार हम लोगों ने महाकाव्य के कथा वस्तु के बारे में विस्तार से चर्चा की थी। आज इसी क्रम को हम आगे बढ़ाते हैं और अब हम जानकारी हासिल करते हैं महाकाव्य के नायक तथा अन्य पात्रों के बारे में। हमारे साथ उपस्थित हैं डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, आप बताइए कि आप इस बारे में हमें क्या जानकारी देने वाले हैं?
बच्चों, पिछली बार हम लोगों ने महाकाव्य के कथानक की चर्चा की है। अब हम नायक और पात्रों के विषय में कुछ जानने की कोशिश करेंगे। वास्तव में नायक भी एक पात्र है।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज चाहूँगी मैं आपसे जानकारी चाहूँगी कि नायक शब्द का क्यों प्रयोग किया जाता है?
सर,
जो प्रमुख पात्र होता है उसके लिए नायक ही शब्द का क्यों प्रयोग किया जाता है?
वास्तव में नायक शब्द ले जाने वाले के अर्थ में होता है। नयती तच्छिला पुरुषा पुमान नायका, जो ले जाए उसे नायक कहते हैं। महाकाव्य में जो प्रमुख पात्र है या प्रमुख पुरुष पात्र नायक होता है, वो संपूर्ण कथा वस्तु को लेकर चलता है, पाठक और श्रोता की भावनाओं को लेकर चलता है और महाकाव्यकार के संकल्प को लेकर चलता है। तो सारी गतिविधियों को लेकर चलता है, इसलिए उसे नायक कहते हैं। हाँ, एक जिज्ञासा आप में और हो सकती है कि इन्हें पात्र क्यों कहते हैं। वस्तुतः पात्र का अर्थ है बर्तन, भाजन। महाकाव्यकार के संकल्प में प्रमुख पात्र के साथ कुछ अन्य पात्र भी होते हैं, तो अपने चिंतन को, अपने लक्ष्य को, अपनी गतिविधियों को, अपनी वर्णन की इकाइयों को जिन जिन पात्रों में, जिन जिन इकाइयों में भरकर वो आगे बढ़ाता है, वो उसके पात्र होते हैं। इनमें कुछ पुरुष पात्र हैं और कुछ स्त्री पात्र हैं। आप देखें, महाकाव्य के प्रधान पुरुष पात्र को नायक कहते हैं। ये नायक अधिकारी भी कहा जाता है, क्योंकि नायक का अधिकार होता है कि वो महाकाव्य की संपूर्ण कथा वस्तु के फल को स्वीकार करे। जो महाकाव्य की फल प्राप्ति है उसका वो अधिकारी होता है। नायक महाकाव्य के फल की प्राप्ति का अधिकारी होता है। तीसरी स्थिति यह है कि महाकाव्यकार जब महाकाव्य की सर्जना करता है तो उस काव्य रचना के केंद्र में नायक होता है।
जो उसको उदात्त गुण लाना है, जो सुंदर सुंदर भाव लाने हैं, जो उत्कृष्ट चारित्रिक रचना प्रस्तुत करनी है, वो उसी नायक के चरित्र में भरता है। इसलिए महाकाव्य की संपूर्ण कथा वस्तु नायक के चरित्र पर ही आधारित होती है। महाकाव्य का नायक उत्तम कुल में उत्पन्न धीरोदात्त और प्रतापी पुरुष होता है। अब देखिए,
ये धीरोदात्त से क्या अभिप्राय है डॉक्टर साहब?
हाँ ये बात तो बड़ी सहज और बड़ी अच्छी पूछी आपने। इसकी चर्चा करने से पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ, चूँकि महाकाव्य का लक्ष्य एक महान आदर्श होता है, इसलिए नायक भी महत्ता की महिमा से मंडित होता है और इसके लिए वो उत्तम कुल में उत्पन्न होना चाहिए। कहा गया है, या तो देवता हो या किसी उत्तम कुल में उत्पन्न धीरोदात्त नायक हो और प्रतापी पुरुष हो। आपने प्रश्न किया, ये धीरोदात्त किसे कहते हैं? वस्तुतः चार प्रकार के नायक हमारे यहाँ प्रशस्त हैं। धीरोदात्त, धीर ललित, धीर प्रशांत और धीरोदात्त। धीरोदात्त नायक वे होते हैं, या संक्षेप में यूँ कह लीजिए, अधिक विस्तार की अगर चर्चा अपेक्षित नहीं है तो धीरोदात्त नायक राम और युधिष्ठिर जैसे होते हैं। धीर ललित नायक कृष्ण और दुष्यंत जैसे होते हैं, जिनमें श्रृंगार की प्रधानता है। जो धीर प्रशांत नायक हैं, वो परशुराम और चाणक्य जैसे होते हैं जिन्हें ब्राह्मण कह लीजिए, जो एक सामाजिक संरचना में तत्पर है, किंतु प्रकृतिता और जातिता वे ब्राह्मण है। और चौथी स्थिति आती है धीरोद्धत नायकों की नायकों की, जिनमें रावण और कंस इत्यादि मान लीजिए, जिनमें उपद्रवी तत्व की प्रमुखता होती है। महाकाव्य चूँकि चतुर्वर्ग फल प्राप्ति को लक्ष्य करके प्रस्तुत किया जाता है, एक महान युग प्रवर्तनकारी घटनाएँ इसमें उल्लिखित की जाती हैं, इसलिए महान चरित्र को लेकर महाकाव्य की रचना होती है। इसलिए आवश्यक है कि धीरोदात्त, धीरललित और धीर प्रशांत तथा धीरोद्धत में महाकाव्य का नायक धीरोदात्त हो, वो प्रतापी पुरुष हो, जिसके प्रताप, जिसके शौर्य, जिसकी वीरता, जिसके ऐश्वर्य, जिसके अस्तित्व, जिसकी महत्ता के समक्ष एक व्यापक जन समुदाय विनत होकर उसके आचरण को अपनाना शुरू कर दे। जिस प्रकार महाकाव्य का प्रधान पुरुष पात्र नायक होता है, उसी प्रकार महाकाव्य की प्रधान स्त्री पात्र नायिका कही जाती है। महाकाव्य के प्रधान स्त्री पात्र को नायिका कहते हैं। और जब नायिका की चर्चा करते हैं तो भारतीय महाकाव्यों में प्रायः यह देखा जाता है कि नायिका या तो नायक की पत्नी होती है, या नायक की प्रेयसी होती है, अथवा नायक की प्रिया होती है। महाभारतीय महाकाव्य में नायिका नायक की पत्नी, प्रेयसी या प्रिया होती है।
डॉक्टर साहब, ये आपने कहा है प्रेयसी या प्रिया, तो क्या ये दोनों अलग-अलग हैं?
वास्तव में कहीं कहीं ऐसा है जहाँ नायक अथवा किसी पात्र को नारी पात्र प्रेम करता है तो प्रेम करने वाला नारी पात्र प्रेयसी है, और जिस नारी पात्र को नायक या अन्य पात्र प्रेम कर रहा है वो उसकी प्रिया है। तो महाकाव्य के अंतर्गत जब प्रेयसी और प्रिया का चित्रण किया जाता है, इसका मतलब महाकाव्य के अंतर्गत या तो नायक उस स्त्री पात्र को प्रेम कर रहा है, या वो स्त्री पात्र नायक को प्रेम कर रहा है, या दोनों एक दूसरे को प्रेम कर रहे हैं, कुछ ऐसी स्थिति होगी। कहीं कहीं यह होता है कि नायिका नायक की पत्नी पहले से ही है और तब उसको महाकाव्य के मंच पर प्रस्तुत किया गया, यूँ कह लीजिए। तो नायक और नायिका के मध्य या तो पति पत्नी का संबंध होगा, या प्रेमी प्रेयसी का संबंध होगा, या प्रिय और प्रिया का संबंध होगा। इस प्रकार नायक और नायिका एक दूसरे से संबद्ध होंगे। पाश्चात्य नाटकों में तो ऐसा देखा जाता है कि कहीं कहीं ये परस्पर पति पत्नी न होकर भी दोनों प्रधान पात्र हैं और आपस में प्रेम न कर भी अपने अपने निजी अस्तित्व के कारण उभर आए हैं।
जी।
किंतु भारतीय महाकाव्य में प्राय इन दोनों के संबंध इसी रूप में दिखाई पड़ते हैं। अब हम चर्चा करते हैं कुछ अन्य पात्रों की, जिनमें खलनायक या सहनायक अथवा अन्य सहयोगी पात्र आते हैं।
खलनायक का होना आवश्यक है महाकाव्य में?
आवश्यक तो इसलिए कहा जा सकता है जब महाकाव्य की कथावस्तु में कोई इतना या इतनी प्रबलता हो
जी।
कि नायक के चरित्र को उद्घाटन करने में या उद्घाटित करने में किसी अन्य सहायता की आवश्यकता नहीं है।
जी।
तो खलनायक न भी रह सकता है। वैसे खलनायक नायक का विरोधी होता है और खलनायक में कुछ निकृष्ट गुणों का, कुछ हीन गुणों का, या जिनको कह लीजिए दुर्गुणों का प्राधान्य होता है। क्योंकि खलनायक में दुर्गुणों की बहुतायत उपस्थित कर देता है महाकाव्यकार, और खलनायक नायक का विरोधी होता है, इसलिए जो पाठक है अथवा जो श्रोता है उसकी सहानुभूति नायक को मिल जाती है।
मतलब उसके चरित्र को उभारने का कार्य करता है, नायक के चरित्र।
कार्य करता है खलनायक भी उसके विरोधी होकर भी उसके चरित्र को उभारने का काम करता है।
जी।
इसलिए ध्यान देना है, महाकाव्य के अन्य पात्रों में खलनायक, सहनायक तथा अन्य सहायक पात्र आते हैं जो नायक के चरित्र के विकास में साधक होते हैं। चाहे सहायक पात्र है, चाहे सहनायक है और चाहे खलनायक, इन सब की उपस्थिति का एकमात्र लक्ष्य नायक के चरित्र को उभारना है, नायक के चरित्र के विकास में सहायता सहायता करना है। खलनायक नायक का विरोधी होता है और इस विरोध प्रदर्शन के माध्यम से नायक के चरित्र के विकास में वह सहायक होता है। वो विरोध करता है नायक का, इसलिए जो श्रोता है, जो पाठक है, उसके चित्त में यह बात अच्छी तरह आ जाती है कि जो जो गुण या दुर्गुण खलनायक में है उसके विरोधी रूप में नायक में होने चाहिए। खलनायक में दुर्गुणों की बहुतायत उपस्थित कर देता है, इसलिए उसका विरोधी होने के कारण नायक को उसका लाभ मिल जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि महाकाव्य में नायक प्रधान पुरुष पात्र, नायिका प्रधान स्त्री पात्र और अन्य पात्रों में खलनायक के साथ सहनायक और अन्य पात्र होते हैं, जिनका लक्ष्य नायक के चरित्र का विकास करना होता है, जिनका अस्तित्व नायक के चरित्र में सहायक होना होता है।